आप सभी का स्वागत है My Gadgetexperience में। दोस्तों, आज मेरे पास इन्फिनिक्स कंपनी का एक budget smartphone Infinix Hot 9 है। इसे मैंने नौ हज़ार पाँच सौ रुपये में फ़्लिपकार्ट से ख़रीदा है। इसके स्पेसिफिकेशंस बहुत अच्छे हैं। इसमें मीडियाटेक हीलियो टू गीगाहर्ट्ज़ का P double two octa core processor है। इसके दोनों सिम वोल्टी फोर जी को सपोर्ट करता है। दोस्तों, आप देख सकते हैं इस फ़ोन की ओरिजिनल पैकिंग बहुत अच्छी है। अगर इसके कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो इसमें फोर जी बी रैम और चौंसठ जी बी का इंटरनल मेमोरी है, पाँच हज़ार एम एच का बैटरी और सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले है। इसमें पीछे तरफ चार कैमरे और सामने में एक इन डिस्प्ले कैमरा है। सेल्फी कैमरा आठ मेगापिक्सल का और पीछे का मेन कैमरा तेरह मेगापिक्सल का है। इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक भी है, जो सिक्योरिटी के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्फिनिक्स का स्वयं का डेवलप किया हुआ X O S six point zero Android based operating system है। इस प्राइस रेंज में फेस अनलॉक के अलावा D T S audio feature भी काफ़ी अच्छा लगा। दोस्तों, यह फ़ोन जहां भी बना हो, लेकिन इसमें मेड इन इंडिया लिखा है। इस फ़ोन के साथ यह charging cable, power adapter, warranty card, user manual और एक ग्रीटिंग कार्ड भी मिलता है। साथ में सिम ट्रे इजेक्टर पिन भी दिया है। इस मोबाइल फ़ोन के साथ बैक कवर और स्क्रीन प्रोटेक्टर सीट भी मिलता है। इसका फ्रंट कैमरा स्क्रीन के कॉर्नर में है और बाकी सभी कैमरे, फ्लैश और फिंगरप्रिंट स्कैनर पीछे देख सकते हैं। इस फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी थिन दिखाई दे रहा है। सबसे पहले दोस्तों इसका पावर ऑन करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं X O S operating system boot होते दिखाई दे रहा है। इस फ़ोन के डिस्प्ले में अच्छी ब्राइटनेस है, कलर्स बहुत अच्छे से दिख रहे हैं और फ़ोन का स्पीड भी अच्छा है। इसमें बहुत सारे ऐप्स प्रीलोडेड हैं। अगर इस फ़ोन की कैमरे क्वालिटी की बात करें तो इससे बहुत अच्छे फ़ोटोज़ और वीडियोज़ कैप्चर कर सकते हैं। बहुत नज़दीक के ऑब्जेक्ट के भी फ़ोटो खींच सकते हैं, मतलब मैक्रो फ़ोटोज़ भी ले सकते हैं। वीडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इस फ़ोन से बहुत अच्छे वीडियो रिकॉर्डिंग हो जाते हैं। इस फ़ोन से लिए गए मैक्रो फ़ोटोज़ ठीक ठाक है, बहुत अच्छा नहीं कह सकते, क्योंकि जूम करने पर फ़ोटो की क्वालिटी थोड़ी डाउन दिखाई देती है। इस फ़ोन से लिया गया यह सेल्फी फ़ोटो भी देख सकते हैं। इस फ़ोन की सबसे अच्छी बात मुझे यह लगी, इस फ़ोन का D T S audio sound मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव लगा। इस फ़ोन की साउंड क्वालिटी क्लियर और लाउड है। आराम से बिना एक्सटर्नल स्पीकर के ऑडियो का मज़ा ले सकते हैं।
इसमें 5000 mAh का बैटरी है, जो लंबे समय तक फ़ोन को यूज़ करने में मदद करती है। तो दोस्तों, ओवरऑल देखा जाए तो यह एक budget smartphone है। यह फ़ोन उनके लिए उपयोगी है जो नॉर्मल यूज़ करते हैं। यह मल्टीमीडिया यूसेज के लिए अच्छा ऑप्शन है। इसी प्राइस रेंज में दूसरी कंपनी के मोबाइल फ़ोन में इतने सारे कॉन्फ़िगरेशन नहीं मिलेंगे। इस फ़ोन का display, DTS audio speaker, face detection, memory, battery और कैमरा सभी इस फ़ोन को वैल्यू फॉर मनी बनाती है। अगर आप चाहें तो इसी प्राइस कैटेगरी में इस फ़ोन को दूसरे smartphone से कंपेयर कर सकते हैं और अपनी पसंद का खरीद सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय भारत, जय छत्तीसगढ़।